हां're हेलो तेडियो में लैल्कम टू टू बेइक तैम क्लास Did इस वीडियो में हम उपि की जड़करणा और Node की do theх जन संख्या नीती जो नहीं वाली आई है इसे देखेंगे उसके बाद इंडिया की जनकरना करेंगे फिर करेंगे यूपी की जनकरना उसके बाद कुछ कोश्चन सॉल्व करेंगे जिससे जो चुछ आपको क्लियर नहीं हुई है उस क्लियर हो जाएगी जो अलग अलग परिक् पेस की गई 11 जुलाई 2021 को जो की जनसंख्या दिवस के रूप में मनाय जाता है अब जनसंख्या दिवस कब से मनाय जा रहा है ये भी कोशन आ सकता है तो 1989 में सेयुक्त राश्ट महास अबादवारा घोशना की गई थी क्योंकि जो विश्यो की आबादी है वो 1987 में 1987 में 5 है यह लक्ष तो 2026 तक जो उत्तर प्रदेश ने लक्ष रखा है सकल प्रजिन अंदर का वह 2.1 परसेंट मतलब जो प्रजिन अंदर करनी है वो 2.1 परसेंट दो जार शब्यस तक अभी कितनी है 2.7 परसेंट 2030 तक कितना लेके आना है 1.9 तो यह भी पूछा जा सकता है 2026 तक कितनी करनी है 2.1 2030 तक कितनी करनी है 1.9 फिर अगला है कि 2026 तक मात्र मृत्युदर कितनी करनी है तो मात्र मृत्युदर करनी है 1.500 अभी 197 करनी है 1.500 और मात्र मृत्युदर क्या होती है चो 10 लाख बच्चे पैदा होती है तो उसमें कितनी माओं की मृत्य हो जाती है तो इस तक नाइटीएट, दोज़़शब्विस तक एकसो बचास अगली जो बात है कि दोज़़शब्विस तक सिशु मृत्यूदर को कितना लाना है जो एक हजार बच्ची जन लेते हैं उन में से कितने बच्चे अभी मर जाते हैं 43 बच्चे मर जाते हैं और 2026 तक इसे 32 लेके आना है और 2030 तक इसे 22 करना है तो ये चीज़े इंपोर्टन्ट है फिर जीवन प्रत्यासा 2026 तक हमें 66 वर्ष करनी है अभी कितने हैं 64 वर्ष ही है तो अभी आउस्तन लोग कितने साल तक जीवित रहते हैं और लेके आना है 66 वर्ष और 2030 तक इसे 69 करना है 2030 का लक्षी क्या है 69 वर्ष तो ये चीज़े इंपोर्टन्ट थी अब भारत की जनगर्णा के बारे में देखते हैं 2011 के हिसाब से यही पूछा जाता है पहली बार सरप्रिथम जनगर्णा कहां पे हुई थी विश्व में स्वीडन में हुई थी 1749 में और दसकी जनगर्णा अमेरिका में पहली बार हुई थी 17 में भारत में पहली जनगर्णा अठारह सो बहततर में हुई थी 1872 में लोड मेयो के टाइम पे महा विभाजक वर्ष क्या होता है यह पूछा जाता है तो 1921 को महा विभाजक वर्ष कहते हैं क्योंकि 1911 से 1921 के बीच में जो जनगर्णा हुई उसमें जो जनसंख्या व्रिधी धर थी उन्यूंतम थी मतलब व्रिधी बहुत कम हुई इसलिए इसे महा विभाजक वर्ष कहते हैं फिर आता है जो 2011 के जनगर्णा हुई थी इसमें जनगर्णा आयुत कौन थे तो डॉक्टर सी चंद्रमॉली पूछ लिया जाता है सी चंद्रमॉली और सुभंकर इसका क्या था प्रगड़क आदर सुभा की कौन सा था हमारी जनगर्णा हमारा भविश्य तो इस चीजें पूछ ली जाती है इसमें कितने सवाल रखे गए थे 29 सवाल थे टोटल जो जनगर्णा के टाइम पे लोगों से बूछ जाते थे फिर पूरे विश्य में जो भारत का प्रतिसत है जनगर्णा म में आते हैं उसके बाद जो 64 साल से साल से उपर जो 20 की वेक्ति होते हैं उन्हें अनुत पादक वर्ग में रखा जाता है उत्पादक में किने रखा जाता है 15 से 64 वर्ग के बीच की जो लोग होते हैं उन्हें उत्पादक वर्ग में रखा जाता है 15 से 64 वर्ग में रखा जा 60 साल के बाद वाले जो लोग होते हैं वो senior citizen में चले जाते हैं तो यह इंडिया की हिसाप से केवल था और जनकरणा की जो बात किस आर्टिकल में की गई है यह पूछा जाता है तो 246 में जनकरणा की बात है 246 में अब भारत की टोटल जनसंख्या कितनी है 121.09 करून तो यह इ menager 3 करून फिर कुछ चीजें जो पूछ ली जाती है एकजाम में जनसंख्या की दृष्टी से राज्यू 9 का क्रम जो अधिकतन वाला है पहले नंबर हमारे उत्तर प्रदेश का अहारां फिर दूसरा है माहराष्ट उत्तर प्रदेश का तीसरा है पिहार का सबसे पहला नं안 प्रदेश का नियुंतम में देखा जाए राज्यों में तो सिक्किम पहले नंबर पे सबसे कम जन संक्या फिर मिजोरम फिर अंड़ाचल प्रदेश यह अंद्र प्रदेश नहीं याद रखेगा यह अंड़ाचल प्रदेश है तो पहला वाला बहुत इंप्पोर्टेश है तसकीय ब४्रीदेश सब्से जयादा कहां पर वरिध्धी हुई पूरे 2001-2011 के बीच में तो में घाले में सबसे जहादा बृदेश फिर अनद Camera प्रदेश फिर प्रदेश फर्देश यहाँ पर बहुत लोग पहर को अधिक्त्रम लगा सकते हैं क्योंकि माइंसेट होता ऐस कि बहार में जादा जनसंखयाय है लेकिन तसकी ब confidently काहां उग लेंगाले में फिर जान्यूंतम जूभी डर्ष, ब्रेशित, लक्षि दीप कहां त媒त तो कितना है इंडिया का 382 वेक्ति पर वर किलोमेटर, एक किलोमेटर में 382 वेक्ति रहते हैं, जो कि पिछली बार से 2001 की जनगरना के हिसाब से 57 जादा है, 57 जादा है, तो यह पूछ लिया जाता है कभी-कभी कितना बढ़ा है जनगरना है, 57 जनसंख्या ब्रिधी दर कितनी रही, 17.72%, 2001 से 2011 के वीच में जो ब्रिधी हुई, पूरे इंडिया की बात की जा रही, 17.72%, फिर देखते हैं, जनसंख्या घनत्यों के हिसाब से देखा जाए, तो अधिक्तम घनत्यों किसका है, बिहार का, मतलब एक किलोमेटर के अंदर जितने लोग रहते हैं, उनमें सबस से कम लोग रहते हैं, एक किलोमेटर के अंदर में, फिर लिंगा नुपाद देखा जाए, तो सबसे ज़्यादा लिंगा नुपाद केरल में, सबसे कम हरियाना में, सबसे ज़्यादा लिंगा नुपाद केरल में, सबसे कम हरियाना में, फिर साक्षरता दर सबसे ज़्याद संख्या के यह साथ सब्सक्राइब कहा है उत्तरप्रदेश के नंबर पर दूसरे नंबर वेस्ट वेंगॉल भीहार आताय पिडियान नियुटम नियुटम यहां जाती कहा है मीजोरं में फिर मेघाले फिर जो उत्तरपूर वाला एरिया है, वहाँ पर बहुत कम SC, वहाँ पर ST जादा है, तो सबसे कम कहा है मिजूरम में, अनसूची जनजातियों की बात करें, तो percentage वाइस देखते हैं, सबसे ज़्यादा है लक्षदीप में, फिर मिजूरम में, फिर नागा लेंड में, और सबसे कम कहां पर है, सबसे कम अनसूची जनजाती, यूपी में, percentage वाइस, फिर तमिल लाडू में, फिर विहार में, सबसे कम यूपी में, सबसे ज़्यादा लक्षदीप में, पहले जाती आधारित जनगर्णा कब हुई थी, 1931 में, जाती आधारित, 1931, अब बात करते हैं, उत्तर का नंबर आता है, फिर बहुत आते हैं, फिर जैन आते हैं, अगर यही यूपी की बात होती, यहां पर इंडिया वाला लिखा याद रखे, यह इंडिया का है, और यूपी की बात होती, तो पहले हिंदू आते, फिर मुसलिम, यह दोनों तो सेम हैं, लेकिन यहां पर करम अ आते फिर बहुत आता और पूरे इंडिया में बहुत ज्यादा है जैन कम ये ज्यान ज्यादा इस बाद आनका भी रखा गया था एक क्रम तो उसमें भी कुछ लोग थे तो इसके बाद आने का नंबर आए आप देखेंगे कुल जन संक्या कितनी ही उत्तर प्रदेश की तो यह बहुत कम पूछा जाता है टोटल जन संक्या लेकिन यह है 19 करोण 98,12341 तो 1998,12341 ऐसे याद कर सकते हैं पहला नंबर है पूरे देश में जन संक्या के इसाब से यूपी का और दूसरे नंबर पर कौन आत पहले नंबर पर राजस्थान आता है फिर मद्य प्रदेश फिर महाराष्ट उसके बाद यूपी का नंबर आता है अगर जन संक्या की बात की जाए तो किवल चार देश ऐसे हैं जिनकी जन संक्या उत्तर प्रदेश से ज्यादा है बाकी सभी देशों की जन संक्या भी उत् इन मतलब यह 4 देशीं जिनकी जन संक्या ज़्चे से जादा है फीर देखेंगे पुरुसों की जनसंख्या 52.29 परसंट है महिलाओं की 47.71 परसंट है और जो बच्चों की संक्याज जिसाट 606 साल वाले जो बच्चे जिसू उनकी जनसांग्या है पूरे यूपी की जनसांग्या की 15.41 परसंट 15.41 पूरुस कितने हैं 52.29 और बच्चे कितने हैं 15.41 दसके बृती यूपी की किती रही 20.2 परसंट और यह पूरे इंडिया में 15 नमबर पर रहा सबसे ज़्यादा जनसंक्या बृदी कहा हुई गौतम बुधनगर में और सबसे कम हुई कानपूर नगर में सबसे ज़्यादा जनसंक्या बृदी कहा हुई इस दस साल के अंदर 2001 से 2011 के अंदर गौतम बुधनगर में सबसे कम रही कानपूर नगर में जन संक्यागान तो कितना है यूपी का 829 यूपी का कितना है 829 और पूरे इंडिया में इसका नंबर है नवा लास्ट में हम थोड़ा compare भी कर लेंगे इंडिया और यूपी का और गाजियाबाद का जो है जनगना तो सबसे ज़्यादा है लेलितपूर का सबसे कम यह चीज़े पूछी आती है सबसे ज़्यादा जनगना तो कहा है गाजियाबाद में सबसे कम है लेलितपूर में कि बात कि जा रही है साक्षड़ता अधर कितनी हैं te In इश्ति ज्यदा है कहां पए गौतम बुदٌ नगर में सबसे कम कहा armpit इपने पुर्सों की सांवपता क्या सब्सक्राइन स्था पुर्स यह तो सबयेशनें इस चीजी स्वाथ जानपुर में सबसे कम है गौतबुधनगर में इंपोरे इंडिया में योगदान कितना यूपी की जनसंग्या का 11.79% और पूरे जो इसका नंबर है यूपी का नगरों में जनसंक्या के इसाफ से दूसरा है पहले नंबर पे महाराश्ट राता है तो नगर में जनसंक्या के इसाफ से यूपी का दूसरा नंबर है ग्रामीड जनसंक्या कितनी है 22.72% एक याद रखिये दूसरा 100 में से माइन पहले नंबर पर पी जुस्त्रम वळी आबादी कह आता है कि नहीं पूंचते लोन ओंज송 सब्स प्रेता है नंबर सब्सक्राइब में फिर 25 प्रेल्ब की तो पीजाना में पहले विएलग्र सब्सक्राइब में सब्सक्राइब महाबादी कहां पर मिरठ में अगर राजियों की बात करें तो पहले नंबर पर आता है महाराश्ट कर सकते हैं जन गर्णा बिद्धी कितनी हुई पूरी उत्तर प्रदेश टोटल पिर नगरी करण में देखें तो भारत में नगरी करण कितना है 31.2 परसेंट यह इन्पोर्टन चीज़े बहरत में नगरी करण 31.2% और यूपी में कितना है 22.3% पहले यूपी का लिखा है फिर इंडिया का ये आपको पूरा प्रीडिया टेलिग्राम पे मिल जाएगा लिंक डिस्क्रिस्टन ने दिया है आप डाउनलोड कर सकते हैं और लिंगा नुपात कितना है यूपी का 912 पूरे इंडिया का कितना है 943 तो लिंगा नुपात में भी कम है फिर सक्षर्था दर देखते हैं कुल वाली कुल वाली ही इंपोर्टेंट है और इसमें जो यूपी की सक्षर्था है टोटल वो 67.7% है और इंडिया की ये 73% इंडिया की सक्षर्था 73% और पूरुसों में देखे तो भारत में 80.9% स 77.3% सक्षर्था इस त्रियों में 67% 64.6% है इंडिया में और यूपी में 57.2% तो इस चीजी इंपोर्टेंट थी कुछ और चीजे हैं इनका आपको PDF मिल जाएगा देखे जैसे कुल जनसंख्या में अनसूचित जाती यूपी में कितनी है 20.7% मतलब हैसी कितना है यूपी म में केवाद 0.6 है यूपी की बात की जारी 0.6 और पूरे इंडिया में 8.61 स्ट है और कुछ चीजें जैसे मृतियुदर मृतियुदर कुल वाली देखेंगे बस 6.6 है प्रती हजार में यूपी की और इंडिया के कितनी है 6.2 शिशु मृतियुदर 43 है यूपी की और 32 है भा बढ़ाद का नंबर आता फिर गाजियाबाद आजमगर्ण फिर लखनो सबसे ज़्यादा प्रियागराज में नियुंतम जनसंख्या महोबा की सबसे कम है जनसंख्या पिर चित्रकूट फिर हमीरपूर फिर श्रावस्ति ललीदपूर पहला दूसरा तो कम से कम यादी कर ल में महोबा और चित्रकूट सबसे कम वाले में फिर पुरुसों की जनसंख्या की बात करें तो वही प्रयागराज मुरादाबाद वही ग्रम है जो टोटल में है और गाजियाबाद कानपूर नगर लखनो सरवादिक महिला कहा है प्रयागराज में और आजमगर उसके बाद न नमबर आता है फिर श्रावस्ति का गौतब बुद्द नगर में इसलिए व्रिद्धी हुई सब्सक्राइब क्योंकि लोग जो पलायान करके वहां जाते हैं नौकरी के लिए फिर नियुंतम दसकी व्रिद्धी कहां पर हुई कानपूर नगर में कानपूर नगर में सबसे क वराले पांच जले कहुं से हैं तो पहले नंबर पे नमबर पहं히 साघ्छाड़ता ओले पांच जले कौन से हैं तो पहले नंबर पे साख्छरता नगर की पिर कानपुर नगर औरया इटावा गाजियाबा नियूंतम साक्षरतार दर वाले पाँच जीले कौन से हैं स्रावस्ति में सबसे कम साक्षरतारर है've गौतमबुद नगर में सबसे ज्यादा याद रखिए सबसे कम लिंगानुपाद का है गौतमबुद नगर में अगर बच्चों की बात की जाए सिस्वों की 0-6 साल वाले में सबसे ज़्यादा जो लिंगानुपाद फिर आगे देखेंगे 2011 के अनुषार प्रदेश में पुरुष साक्षरता कितनी है तो 77.3% पुरुष साक्षरता है जनगरना 2001 के अनुषार निम्ण में से कौन सरवाधिक साक्षर है सबसे ज़्यादा जो धर्मों के हिसाब से साक्षर है वो हैं जन फिर है 2011 के अनुसार इन आप्शन में बात की जारी सबसे ज़्यादा साक्षर कौन है जैन 2011 के अनुसार राजे में सिशू लिंग अनुपाद है कितना तो सिशू लिंग अनुपाद है 902 और जो टोटल लिंग अनुपाद कितना है 912 की वल यूपी की बात की जारी है 2011 के अनुशार राजे में महिला आबादी कुल आबादी का लगबग कितना है तो महिला आबादी है 48% 2011 की जनकरना के अनुशार फिर यूपी में लिंग अनुपात का विभेद सरबादिक रूप से कब घटा जो सबसे ज़्यादा घटा था 1991 से 2001 के बीच में लिंग अनुपात में सबसे ज़्यादा कमी आई थी फिर है प्रदेश में जनसंख्या की दस्की बृधी दर अधिक्तम कब थी 1991 से 2001 में प्रदेश की जनसंख्या में सरवाधिक दर्श्की बृधी कब देखी गई सबस्यादा 10 की अब्रिदी कब हुई 1991 से 2001 में यही देखा हमने अभी फिर 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में ST की सरबादिक सांधरिता कहा है मतलब सबस्यादा STUP में कहा है तो सोन बद्र में 2011 के अनुसार केवल नगर निगम में 10 लाक से अधिक जनसंक्या वाले नगरों का सही क्रम क्या है तो इसका जो सही क्रम होगा वो होगा लखनवू, फिर कानपूर, फिर गाजियाबाद, फिर आगरा यहाँ पे केवल नगर निगम वालई जो छेतर आते हैं उसकी बात की जा रही है लखनो, कानपूर, गाजियाबाद, आगरा अगला है 2011 के अनुशार निवन में से सरवाधिक जनगनतु किसका है कौन से जिले का तो सबसे ज़्यादा है गाजियाबाद का जनगनतु फिर 2011 के अनुशार उत्तर प्रदेश में महिला पूरुस अनुपाद क्या है तो महिला पूरुस अनुपाद जो है यहाँ पे होगा एक हजार में 912 महिला है एक हजार पूरुसों के उपर 911 महिला है फिर 2011 के अनुशर सर्वाधिक नगरी आवादी वाला जनपत कों सा है तो इक गाजिया बद है सर्वाधिक नगरी आवादी कहाँ पे है गाजिया बाद में 2011 के अंसार जनसक्या में किस धार्मिक समधाय का उत्रप्रदेश में तीसरे अस्थान है तो उत्रप्रदेश में तीसरे नमबर पे सिख है और पूरे इंडिया में तीसरे नमबर पे कौन है इसाई यूपी में सिख है तीसरे नमबर पे और इंडिया में इसाई है फिर 2011 के अनुसार उच्तम साच्छर्था किसकी है तो उच्तम साच्छर्था कानपूर नगर की फिर इन आप्शन में बात की जारी उच्तम साच्छर्था किसकी है कानपूर नगर की वैसे गौतम बुधनगर की है फिर जन्गरणा 2011 के अनुसार उत्तरपदेश का सारवादिक साथच्छाड़ता वाला जिला कौन सा इनमें से तो वो है गौतम बुधनगर और महिलाओं में भी सबस्यादा है कानपुर नगर की 2011 के अनुसार सरवादिक औसंटा साचर्ठटा वाले निम्न चार जिलो का सही औरोही क्रम क्या है तो सागछड़ता को औरोही क्रम में लगाना पहले नमबर में पर गौतम बुद्नगर पिर कानपूर्ण event नमबर आता है फिर इटावा का तो यही सही क्रम है गौतम बुद्नगर औरोही इटावा जनगरणा 2011 के अनुसार सरवादिक साक्षर्टा वाले चार जिलों का सही और ओही क्रम क्या है यहाँ पर भी हमें और ओही क्रम में लगाना है गौतम बुधनगर, कानपुर्णगर और यह इटावा तो यह कई बार आ गया है लेकिन यह कई एक्जाम में पूछा गया होगा जनगर्णा 2011 के अनुसार निम्ने कत्नों में से सही कौन सा है पहला वाला है नियुन्तम 166 वाला जिला स्रावस्ती है तो यह वाला सही है फिर है पहला सही होगा है फिर सरवादिक लिंगानुपात वाला जिला दिवरिया है यह गलत है खरवादिक लंगानुपाद जौनपूर में है फिर है नियुन्तम जनगनत वाला जिला कौन सा है ललितपूर यह सही है दूसरा वाला गलत हो गया नगर निगम छेत्र में जनसंक्या के आधार पर राज आगे है का सरवादिक जनसंक्या वाला नगर कानपूर है त फिर ये तीसरा वाला सही था, नियूंतम जनगना तो ललितपुर में है, तो 1 and 3 सही है, ओप्शन होगा B, 1 and 3. 2011 के अनुसार राज में 1000 बालकों पर बालिका सिशू की संख्या कितनी है, तो यहां पर सिशू की बात की जा रही है, 902, यह किवल उतर प्रदेश की बात है, फिर है 2011, एक से 11 की अवदि में प्रदेश में जन संख्या ब्रिदी दर कितनी रही, तो प्रदेश में रही 20.22%, सबसे ज़्यादा जन संख्या है प्रियागराज में, फिर मुरादाबाद में, फिर गाजियाबाद में, फिर लकनों में, उप्शन होगा ए, नेक्स्ट है, 2011 के अवदि में से क्या सही नहीं है, तो पहला यहां देश की जन संख्या का 16.5 प्रतिसत निवास करता है, तो पह विदिदर 17.7% रही तो यह गलत है यहां UP की बात की जा रही है 20.2% है जो यहां की 10 की अब्रिदिदर है 20.22% है यह वाला गलत है उप्षनों का C लिंगा नुपात कितना है 912 और शिशुओं का लिंगा नुपात कितना है 902 UP में फिर 2011 के उंसार कूट से सही उत्तर चुनिये पहला छेत्रफल में या देश का पांचवा बड़ा राजी है तो ये गलत है 2010 की बात करें तब ये कोशन सही होता लेकिन 2011 में हम आ गए 2011 की जनगरना में तेलंगाना और आंद्रप्रदेश अलग हो गए तब यूपी का नंबर कौन सा हो गया यूपी का नंबर चोथा हो गया पहले पांचवा नंबर था क्योंकि आंद्रप्रदेश इससे बड़ा था फिर देश की जनगरना में इसका 16.5% है तो ये 2010 का प्रशन है इसको हम छोड़ देंगे 2011 के अनुसार प्रदेश में किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है तो सबसे कम कहां पे है इन आप्शन में सबसे कम साक्षरता रामपूर में नेक्स्ट है निमन में से कौन जन संक्या की दृष्टी से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है सबसे बड़ा है प्रयाग राज फिर आता है जनगर्णा 2011 के अनुशार सरवादिक साक्षर्टा वाला जिला कौन सा है गोतम बुद्नगर जनगर्णा 2011 के अनुशार सबसे कम जन संख्या वाला जिला कौन सा है तो सबसे कम जनसंख्या है महुवा में तो ही स्का पीडियाप जितना मैं ने पढ़ा है इसका पीडियाप आपको टेलिघ्राम पे मिल जाएगा इसका यहां पर उत्तर भी लिखा है आप देख सकते हैं और वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करती जगा आपको test series solve करनी हो तो link description ने दिया है आप solve कर सकते हैं धे AIS की आरो यारो की test series Thank you so much for watching Big Time Classes